जानते हैं पांच ऐसी चीजें जिनको अगर आप भीगोकर सुबह खाली पेट खाते हैं तो आपको इनसे इतने फायदे मिलेंगे कि आप हैरान हो जाएंगे जिहां dear friends मैं हूँ डॉक्टर सीमा गुपता एक आईविधिक डॉक्टर और आज के समय में वो बिमारियां जिससे आजकर हर दूसरा व्रेक्ती परिशान है चाहे वो मोटापा हो, डायबेटीज हो, हाई ब्लड प्रेशर हो, बालों का जड़ना हो, खुटनों का दर्ध हो, इन सारी बिमारियों का एलाज इस वीडियो में आपको मिलने वाला है, तो सबसे पहली चीज जो भीगो कर खानी है, वो है कुल्थी की डाल, इसे एंगलिश में हौर्स क्राम कहते हैं, आपने डालें तो बहुत सी खाई होंगी, लेकिन अब आपको अपनी डायट में शामि जीख खाना है, सब्दियों में आप इसकी कॉंटिटी बढ़ा सकते हैं, तो आपको कुल्थी की डाल को रात को पानी में भीगो कर रखना है, और सुबह खाली पेट इसे खाना है, अब ये कुल्थी की डाल आपको फाइदा कैसे करेगी, त्रेंट्स, आज कल की एक बहुत बड़ी प्राबलम किड्नी स्टोन यानि की गुल्दे की पत्री की है, अगर आपको गुल्दे की पत्री है, या कोई नजदी की आपके गुल्दे की पत्री का पेशिंट है, तो आप या वो कुल्थी की डाल खाना शुरू करें, कुल्थी की डाल में वो ताकत है कि ये आप खा कर देखें, रात को पानी में भीगो कर रखें, सुबह खाली पेट उस दाल को खाएं, इससे आपको बहुत फायदा होगा, इसके अलावा कुल्थे की दाल हमारे वजन को बहुत तेजी से कम करती है, जो लोग अपने बढ़े हुए वजन से परिशान है, वजन को कम क करने की ट्राय कर रहे हैं, तो उनको इस दाल को जरूर अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, खाने का तरीका बहुत असान है, सिर्फ एक दो चमच सुबह खाली पेट खाना है, इतना करने से ही आपको बहुत फायदा मिलेगा, एक से दो महिने में आपका पान से दस किल होना एक आम बात है, अगर किसी को भी सांस से जुड़ी हुई प्राइट में शामिल करना चाहिए, फ्रेंड्स अगली चीज जो भीगोकर आपको अपको अपनी डाइट में शामिल करनी है, वो है जीरा, जीरा को भी आप सबजी में इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन जीरे का जो सही इस्तेमाल है, वो है रात को इसे पानी में भीगोकर रखना और सुबह खाली पेट इसे खाना, जीरे को अपनी डाइट में शामिल करते हैं, तो ये आपकी सबसे बड़ी प्राबलम, वजन का बढ़ना उसे कम कर देगा, अगर कोई भी मोटापे से परिशान है, तो उसे अपनी डाइट में जीरा जरूर शामिल करना चाहिए, लेकिन जीरा ऐसे नहीं कि सबजी में जारा डाल कर खाएं, जीरे का एक चमच आप रात को पानी में भीगोकर रखें, और सुबह खाली पेट उस जीरे का सेवन करना है, और साथ ही साथ वो जो पानी है उसको भी पी लें, फेंड्स जीरे में धेस सारा फाइबर होता है, ये फाइबर हमारे डाइजेशन को अच्छा करता है, हमारे मेटबॉलिसम को बूस्ट करता है, जिससे कि हमारा खाया हुआ खाना तेजी से एनरजी में कनवर्ट होता है, और जो आपके पेट की चरबी है वो भी द अगर आपको कब्स है तो इस आपका खोन गंदा हो जाता है और खोन गंदा होने से आपके किड़नी में स्टोन पैदा करता है। यही गंदा खून आपके दिल में blockage पैदा करता है जिससे आपको heart attack आ सकता है इसी गंदे खून के कारण आपकी पूरी बाड़ी में oxygen की supply कम हो जाती है जिससे कि आपको आलसफन महसूस होता है धीरे धीरे यही गंदा खून आपके चेहरे पर pimples भी पैदा करता है तो इस तरह से यह आपकी इतनी सारी बिमारियों का कारण बन जाता है और इसके पीछे का कारण है आपकी constipation यानि carbs तो अगर आप जीरा खा रहे हैं तो इतनी सारी बिमारियां आपकी ठीक हो सकती है अगली चीज जो भीगोकर आपको सुबह खाली पेट खाना है वो है चिया के बीज आप इसे बहुत कम लोगों ने चिया के बारे में सुना होगा दरसल चिया के बीज हमारे वज़न को बहुत तेजी से कम करते हैं जो लोग अपने बड़े हुए वज़न से परिशान है उनको चिया के बीज जरूर अपनी डाइट में शामिल करने चाहिए इने खाने का तरीका भी वही है आपको इने पूरी रात पानी में भीगोकर रखना है और सुबह खाली पेट इने खाना है चिया के बीज में धेज सारा फाइबर होता है इसी फाइबर के कारण ये हमारे मेटाबॉलिजम को बूस्ट करते हैं हमारी कॉंस्टिपेशन को ठीक करते हैं साथ ही साथ वज़न को बहुत तेजी से कम करते हैं अगली चीज है मेथी दाना, मेथी दाना हमारे घर के किचन में होता ही है, लेकिन हम इसे सही धंग से इस्तिमाल नहीं करते हैं, अधिकतल तो हम सिर्फ इसे अचार डालने में हैं, मेथी का दाना अयूरवेद में एक ऐसी ओश्द है, जो आपकी आज की सबसे बड़ी खाना खाना शुरू करते हैं तो आप diabetes को जड़ से खतम कर सकते हैं आपको diabetes की दवाई खाने की जरूरत ही नहीं आप रात को एक चमच मेथी दाना एक गिलास पानी में भीगो कर रख दें सुबह उठते ही आपको खाली पेट मेथी के दानों को चबा कर खाना है और मेथी का पानी पी लेना है सिर्फ इतना अगर आप लगाता तीन महीने तक करते हैं तो आपकी diabetes की problem जड़ से खत्म हो जाएगी मेथी दाना हमारी body में insulin के production को बढ़ाता है ताकि हमारी blood में sugar का level ना बढ़े तो इस तरह से आप मेथी के जरे diabetes को ठीक कर सकते हैं मेथी के जरे आपके बाल जड़ते हैं तो आप मेथी का दाना रात को पानी में भीगो कर रखें सुबह खाली पेटी से खाएं इससे आपके बालों का जड़ना भी एक से दो महीने में बंद हो जाएगा अगली चीज आप भीगो कर खा सकते हैं वह है अलसी अलसी हमारे दिल के लिए बहुत चीज है तो वह है अलसी आप अलसी के बीजों का एक चमच रात को पानी में भीगो कर रखें सुबह खाली पेट अलसी के बीजों को चबा चबा कर खाएं अगर आप इस तरह से हर रोज अलसी के बीज खाते हैं तो आपकी बाड़ी को ओमेगा 3 मिलेगा वेजिटेरियन ची चीजे बताई गई हैं इन्हें आप अपनी डाइक में जरूर शामिल करें आप ऐसा भी कर सकते हैं आप पूरे हफ़ते में हर रोज अलग अलग चीज का सेवन करें जैसे अगर आप सोंवार को चिया बीज ले रही हैं तो मंगलवार को मेथी दाना ले सकते हैं इस तरह से खा सकते हैं और अपने और अपने परिवार को हमेशा के लिए स्वस्त रख सकते हैं थैंक यू